Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम करने वाले हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 6 परिवहन एवं पर्यटन। तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था कि मेरिनो खादी कहाँ की प्रसिद्ध है। तो जो बच्चे रेगुलर रहते हैं और जो लोग हमेशा से क्वेश्चन का आंसर देते हैं उन्हीं बच्चों ने आंसर दिया। मैं सभी से ये कहूँगी कि सभी लोग जो हैं वो आंसर दें ताकि इससे आपका फायदा हो सके। जो लोग इन चैप्टर को नहीं पढ़ेंगे उनका बेस क्लियर नहीं होगा और ये बुक्स जो हैं वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेंगी यदि आप वाकई में जॉब पाना चाहते हो। इन छोटी-छोटी क्लासेस को पार करते हुए यदि आप बड़ी क्लासेस को पढ़ेंगे तो वहाँ आपको दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। किसी भी क्षेत्र में सामाजिक आर्थिक गतिशीलता को बनाए रखने के लिए आधारभूत संरचनात्मक ढांचे के तहत परिवहन अति आवश्यक है। तो परिवहन जो है वह बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल निभाता है किसी भी क्षेत्र की सामाजिक या आर्थिक गतिशीलता को बनाए रखने के लिए। एक स्थान से दूसरे स्थान तक मानव एवं वस्तुओं के आवागमन को परिवहन कहा जाता है। ठीक है, हालाँकि छोटी सी लाइन है जो सभी को पता है कि परिवहन किसे कहा जाता है। तो अक्सर लोग क्या कर देते हैं कि वस्तुओं के आवागमन को हम परिवहन कहते हैं, यहाँ भूल जाते हैं मानव को। मानव भी तो एक जगह से दूसरे जगह जाता है, तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक मानव हो या वस्तुएँ हो, उनका आवागमन क्या कहलाता है? परिवहन कहलाता है। परिवहन का महत्व हम इस बात से समझ सकते हैं कि इसे क्षेत्र की रक्त वाहिनी कहा जाता है। जिस तरीके से पूरे शरीर में रक्त जो है वह एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है और तभी मानव जो है वह खड़ा है, जीवित खड़ा है। ठीक है, तो उसी तरीके से परिवहन जो है वह भी इसी तरीके से कार्य करता है। मानव को यदि एक जगह किसी चीज की बहुत अधिक मात्रा में यहाँ पर जो वस्तुएँ हैं वह यहाँ मिल रही हैं, दूसरी जगह उस चीज की कमी है, तो एक परिवहन के द्वारा ही हम एक जगह से दूसरी जगह सामान को पहुँचा सकते हैं, जिससे एक जगह आर्थिक स्थिति भी अच्छी हो जाती है। जितना सामान वहाँ पर चाहिए वो लोग जो हैं उसे यूज कर लेते हैं और जितना उनके लिए ज्यादा है उसे वह दूसरे क्षेत्र में पहुँचा देते हैं, तो वहाँ भी उस चीज की कमी है वह पूरी हो जाती है। इसी तरीके से दूसरी जगह जिस वस्तुओं की उपलब्धता ज्यादा है उसे दूसरी जगह पहुँचाया जा सकता है। परिवहन के अभाव में मनुष्य अपनी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता। तो ये लाइन जो है वह ये बता रही है कि जिस तरीके से हमें बहुत सारी चीजों की आवश्यकता होती है और हम एक क्षेत्र में रहकर सभी चीजों की पूर्ति नहीं कर सकते हैं, तो हमें उसके लिए दूसरे स्थान पर जाना होता है, तो वहाँ परिवहन जो है वह अहम रोल निभाता है। जैसे देखिए एग्जाम्पल है कि अनाज को खेत से मंडी तक पहुँचाने के लिए, हमें कुछ ना कुछ साधन की ज़रूरत पड़ेगी। मंडी से दुकान तक जाने के लिए और दुकान से हमारे घरों तक पहुंचाना तथा कल कारखानों तक कच्चा माल और उत्पादित वस्तुओं को उपभोक्ताओं तक पहुँचाने में परिवहन का महत्वपूर्ण योगदान है। तो इसीलिए इसे रक्तवाहिनी कहा गया है, ठीक है? क्योंकि इसके द्वारा ही कोई भी सामान जो है वो एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा, पहुँचाया जा रहा है। क्योंकि यदि परिवहन का हम यूज़ नहीं करेंगे तो जो अनाज है वह खेत में ही रहेगा। किसान जो है वो कितना खाएगा उसे? मंडी तक यदि नहीं ले जाएगा। और और भी चीज़ें चाहिए होती हैं उसे, उसकी पूर्ति वो कैसे करेगा? उसकी पूर्ति वह पैसों से ही करेगा। उसके पास जो अनाज है, जो भी बचता है अनाज, उसे वह मंडी तक ले जाएगा। मंडी में जाके उसे पैसे मिलेंगे, पैसे से वो अन्य चीज़ें खरीदेगा, ठीक है? उसके लिए उसे जो है दुकानों तक जाना पड़ेगा। तो इन सभी के बीच में कौन रोल निभा रहा है? परिवहन। अतः परिवहन एक ऐसी सेवा है जिसे आर्थिक और सामाजिक व्यवस्था की जीवन रेखा कहा जाता है। राजस्थान में परिवहन के मुख्य साधन सड़क, रेल और हवाई यातायात है। साथ ही पाइप परिवहन द्वारा तरल और गैसीय वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। हमारे घर पर पाइप द्वारा नल से आने वाला पानी जो है इसका उदाहरण है, ठीक है? तो ये भी क्या है, एक तरीके का परिवहन ही है, क्योंकि एक जगह से पानी वह हमारे घर तक आ रहा है। राज्य में जल परिवहन के विकास की संभावनाएँ अत्यंत कम है, क्योंकि राज्य की सीमा समुद्रों से नहीं मिलती है। तो इसीलिए यहाँ हमने देखा राजस्थान में परिवहन के साधन सड़क है, रेल है और वायुयान है, ठीक है, हवाई यातायात है, यहाँ पर जल परिवहन नहीं है। तो सबसे पहले देखिए सड़क परिवहन। राजस्थान में सर्वाधिक विकास सड़क परिवहन का हुआ है। राजस्थान का तो यहाँ ये लाइन जो है वो इम्पोर्टेंट है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा यदि बात करें परिवहन की तो सड़क परिवहन का सर्वाधिक विकास हुआ है। राजस्थान का अधिकांश परिवहन सड़कों के माध्यम से ही पूरा होता है। ग्रामीण क्षेत्रों में तो सड़क परिवहन ही सबसे महत्वपूर्ण है। राज्य में स्थित सड़कों को राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्यीय राजमार्ग, जिला सड़क, ग्रामीण सड़क आदि में वर्गीकृत किया जाता है। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क निर्माण योजना द्वारा विभिन्न गाँवों को सड़कों से जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जो ग्रामीण सड़क निर्माण परियोजना है, इससे विभिन्न गाँवों को सड़कों से जोड़ दिया गया है, ताकि गाँव में जिन भी चीज़ की कमी पड़ती है तो सड़क परिवहन के माध्यम से नगरों में जाकर उसकी पूर्ति हो सके। राजस्थान से कई राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं। राज्य सरकार ने कई राष्ट्रीय राजमार्गों का भी विकास किया है, जो सड़क परिवहन के आधार स्तंभ हैं।
तो यहाँ पर एक दृश्य है राष्ट्रीय राजमार्ग का। तो इस बॉक्स में जो लिखा है उसे भी पढ़ना है, इंपॉर्टेंट लाइन रहती है यहाँ। भारत के चार महानगर हैं, कौन से? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। इनको जोड़ने वाले राजमार्ग को स्वर्णिम चतुर्भुज योजना कहा जाता है। ठीक है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किसको कहा जाता है? जो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता ये चारों महानगरों को जोड़ने वाला राजमार्ग। फिर देखिए रेल परिवहन स्थल पर लंबी दूरी तक अधिक मात्रा में तथा भारी वस्तुओं के परिवहन के लिए रेल सबसे अच्छा एवं सस्ता परिवहन का साधन है। तो यदि हमें किसी भी वस्तुओं को, सामान को लंबी दूरी तय करके पहुंचाना है या फिर वस्तुएँ जो हैं वो बहुत ज़्यादा भारी हैं, तो उनके लिए रेल जो है वो सबसे सस्ता है और अच्छा परिवहन का साधन है। भारत में पहली रेल सन अठारह सौ तिरपन में महाराष्ट्र के मुंबई एवं थाने के बीच में चलाई गई थी। ठीक है, उसके बाद अन्य राज्यों में इसका धीरे-धीरे विकास होता गया। राजस्थान में पहली रेल, भारत में तो पहली रेल मुंबई से थाने चली अठारह सौ तिरपन में, और राजस्थान में पहली रेल जो है अठारह सौ चौहत्तर में बांदीकुई से आगरा फोर्ट, बांदीकुई दौसा में है राजस्थान में, और यहाँ से यूपी आगरा फोर्ट के बीच में चलाई गई। तो ये याद रखना है आपको। तब से राज्य में लगातार रेल परिवहन का विकास हो रहा है। राज्य में रेल मार्ग की कुल लंबाई लगभग 6000 किलोमीटर है। राजमार्ग में दो रेलवे जोन हैं, उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन और पश्चिमी मध्य रेलवे जोन। इसके अलावा राज्य में कुल पाँच रेलवे मंडल हैं, जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, अजमेर और कोटा। याद रखना है आपको, कुल पाँच रेलवे मंडल, जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, अजमेर और कोटा। और मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में। राजधानी होने के कारण राज्य में रेलवे परिवहन का सबसे बड़ा केंद्र भी जयपुर ही है। जयपुर में उत्तम शहरी यातायात के लिए मेट्रो रेल की शुरुआत जून 2015 से की गई। बढ़ते औद्योगिक विकास के कारण रेलवे परिवहन के विस्तार के प्रयास किए जा रहे हैं। ठीक है, ये भी आप ध्यान में रखें कि जयपुर में उत्तम शहरी यातायात के लिए मेट्रो रेल की शुरुआत जो है वह जून 2015 में की गई थी। उसके बाद देखिए सड़क परिवहन के बाद हमने रेल परिवहन देखा, फिर देखिए वायु परिवहन। यह सबसे महँगा तथा तीव्र परिवहन का साधन है। तो सबसे सस्ता हमने देखा रेल परिवहन है, और उसके साथ ही सबसे अच्छा भी है, क्योंकि जितनी भी भारी वस्तुएँ हैं वह रेल परिवहन के द्वारा पहुंचाई जा सकती हैं और सस्ता है तो सबसे ज़्यादा उसको ही काम में लिया जाता है। यहाँ वायु परिवहन सबसे महँगा है। इसका केवल एक ये फायदा है कि ये तीव्र परिवहन का साधन है, बहुत तेज गति से चलने वाला परिवहन है और किसी को यदि बहुत ज़्यादा जल्दी होती है तो वह इस परिवहन का यूज़ करता है, जो शीघ्र खराब होने वाली एवं मूल्यवान वस्तुओं के परिवहन का अच्छा साधन है। जो वस्तुएँ शीघ्र खराब हो जाती हैं तो उनको वायु परिवहन के द्वारा जो है एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सकते हैं। वायु परिवहन दूसरे देशों के साथ संपर्क जोड़ने की दृष्टि से आवश्यक है। जयपुर के सांगानेर में राज्य का सबसे व्यस्ततम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। कहाँ पर है? जयपुर के सांगानेर में। वहीं उदयपुर के डबोक में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा स्थित है। सैनिक एवं नागरिक महत्व का एक हवाई अड्डा जोधपुर के रातानाडा में भी है। ठीक है, तो जोधपुर के रातानाडा में एक हवाई अड्डा है जहाँ पर सैनिक यानी मिलिट्री फोर्स है और अन्य नागरिक जो हैं उनके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। अजमेर के किशनगढ़, जैसलमेर, बीकानेर और कोटा में भी हवाई अड्डे हैं। वर्तमान में औद्योगिकरण एवं विभिन्न क्षेत्रों में हो रहे विकास के लिए राजस्थान में वायु परिवहन की सुविधाओं को विकसित करने के प्रयास किए जा रहे हैं, जिससे कि वर्तमान में जो औद्योगिकरण है और विभिन्न क्षेत्रों में जो विकास है वह हो सके, इसके लिए राजस्थान में वायु परिवहन की सुविधाओं को और भी अधिक जो है इनका विकास किया जा रहा है। तो ऐसे प्रयास जो है वो किए जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ आपके लिए महत्वपूर्ण जो लाइनें हैं वो ये है कि एक तो वायु परिवहन जो है वो तीव्र परिवहन का साधन है, हालाँकि महँगा है लेकिन फिर भी कोई भी चीजें खराब हो रही हो या किसी को जल्दी जाना हो तो वायु परिवहन जो है वो बहुत अच्छा साधन है। सबसे बिजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जयपुर का सांगानेर है, वहीं उदयपुर के डबोक में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है। तो यहाँ पर देखिए जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक है। उसके बाद देखिए परिवहन के बाद है पर्यटन। एक स्थान से दूसरे स्थान का भ्रमण करना पर्यटन कहलाता है और जो लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण करते हैं उनको पर्यटक कहा जाता है। वर्तमान में मानव को कई कारणों से एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना पड़ता है, जैसे मनोरंजन हो गया, प्राकृतिक दृश्यों का आनंद हो गया। अब कई लोग जो होते हैं वो छुट्टियाँ मनाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह घूमने के लिए जाते हैं, ताकि जो भी उनकी बिज़ी लाइफ है, जो उन्होंने साल भर यहाँ पर काम किया था, तो वह अपना जो है मन बदलने के लिए भी एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, थोड़ा सा अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए भी एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। कई लोगों को प्राकृतिक दृश्यों को देखना बहुत पसंद होता है, ऐतिहासिक स्थलों को देखना बहुत पसंद होता है, ठीक है। और कहीं यदि सुन लेते हैं कि अब मान लीजिए अजमेर में पुष्कर का मेला लगा हुआ है, तो कई पर्यटन जिन्हें पता लग जाता है पर्यटकों को, तो वो संस्कृति संबंधी तथ्यों का अवलोकन करने के लिए वह यहाँ आते हैं। कई लोग धार्मिक यात्रा पर जाते हैं। उसके बाद खेल कूद, स्वास्थ्य, कार्यालय कार्य, व्यापार, सम्मेलन, अभियान, पारिवारिक कार्य, तो ये सभी कार्य जो है वह हो सकते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए, ठीक है। तो इन सबको क्या कहेंगे? इन सभी को हम पर्यटक कहेंगे, क्योंकि एक स्थान से दूसरे स्थान का भ्रमण करना क्या कहलाता है? पर्यटन कहलाता है। पर्यटक एक ऐसा व्यक्ति है जो अपने सामान्य दैनिक जीवन के माहौल से अलग किसी अन्य स्थान पर कुछ समय के लिए अस्थायी रूप से रहता है, यानी कुछ समय के लिए रहता है। अपना उद्देश्य जैसे ही पूरा हो जाता है वह पुनः अपने मूल स्थान पर लौट आता है, ठीक है। पर्यटन की दृष्टि से हमारा राजस्थान संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध है, क्योंकि आप देखेंगे जिस तरीके से आगरा के ताजमहल को देखने के लिए बाहर यानी विदेशों से भी लोग जो हैं आते हैं, तो उन लोगों को पर्यटक कहा जाता है। उसी तरीके से हमारे राजस्थान के अंदर भी पर्यटन के जो स्थल हैं, जगह हैं, ऐतिहासिक स्मारक हैं, यहाँ पर किले हैं, महल हैं, इनको देखने के लिए पर्यटक जो हैं वह हर साल यहाँ आते हैं। विश्व के कई देशों एवं भारत के सभी राज्यों से प्रतिवर्ष लाखों की संख्या में पर्यटक राजस्थान आते हैं। राजस्थान का गौरवमयी इतिहास एवं ऐतिहासिक घटनाओं से संबंधित स्थान, अरावली जैसे भौतिक स्वरूप, झीलें, थार का रेतीला मरुस्थल, विभिन्न वन्य जीव, किले, छतरियां, मंदिर, दरगाह, मेले, सांस्कृतिक विविधताएं आदि पर्यटकों को भी आकर्षित करते हैं। लोक संगीत, नृत्य कला आदि राजस्थान की सांस्कृतिक विविधताओं के बारे में जानने और सीखने के उद्देश्य से भी यहाँ अनेक पर्यटक आते हैं। राजस्थान प्रमुख पर्यटन स्थल, तो राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थल जो कि मैप में यहाँ पर दिए गए हैं। तो आपको पता है कि लोग जो हैं वो सामाजिक ही नहीं धार्मिक तौर पर भी एक जगह से दूसरे जगह जो है चीज़ों को देखने जाते हैं, मंदिरों के दर्शन करने जाते हैं। तो यहाँ रामदेवरा धार्मिक स्थल के रूप में यहाँ पर पर्यटक आते हैं। केला देवी करौली में लोग आते हैं यहाँ पर देखने के लिए। सबसे ज़्यादा भीड़ जो है यहाँ पुष्कर अजमेर में आपको मिलेगी पर्यटकों की।
ठीक है। उसके बाद रणकपुर के जैन मंदिर, नाथ द्वारा में यहाँ पर मंदिर जो है वो बहुत ज़्यादा मिलेंगे, तो इनको देखने के लिए पर्यटक आते हैं। गर्मियों में यदि आप देखेंगे तो लोग बाग जो है वो माउंट आबू आते हैं गर्मी के मौसम में, ठीक है। चित्तौड़गढ़, उदयपुर, जयसमंद, यहाँ पर भी कई किलों को, महलों को देखने के लिए लोग जो हैं वो हर साल यहाँ पर आते हैं। सर्वाधिक पर्यटक जो है वो आपको राजस्थान में देखने को मिलेंगे। पर्यटन से न केवल राष्ट्रीय एकता की भावना का प्रसार होता है, बल्कि आय एवं रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होते हैं। तो यहाँ पर्यटक यदि आते हैं तो लोगों को रोजगार मिलता है, क्योंकि उन पर्यटकों को एक जगह से दूसरे जगह दिखाने के लिए कोई ना कोई होना चाहिए। तो ये लोग जो है रोजगार जो है रोज मिलता है इनको, आय इनकी बढ़ती है। साथ ही पर्यटन से हमारी सांस्कृतिक धरोहर को भी संरक्षण मिलता है। राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थलों को हम तीन भागों में ऐतिहासिक दृष्टि से, भौगोलिक और प्राकृतिक व धार्मिक पर्यटन के स्थल में बांटा जा सकता है। सबसे पहले देखिए ऐतिहासिक पर्यटन स्थल। राजस्थान का इतिहास अत्यंत गौरवपूर्ण रहा है, इसलिए राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में ऐतिहासिक महत्व के पर्यटन स्थल पाए जाते हैं। पुरातात्विक पर्यटन स्थलों के रूप में हनुमानगढ़ में कालीबंगा व पीलीबंगा, ठीक है, हनुमानगढ़ में कालीबंगा व पीलीबंगा, उदयपुर में आहड़, जयपुर में बैराठ, सीकर में गणेश्वर प्रसिद्ध हैं। और जयपुर में देखिए हवा महल है, आमेर का किला, जंतर मंतर, चित्तौड़गढ़ का विजय स्तंभ। तो यहाँ पर जो है देखिए आप विजय स्तंभ जो कि दिखाया गया है। राजसमंद में कुंभ कुंभलगढ़ का किला, जोधपुर में मेहरानगढ़ का किला, जैसलमेर का सोनारगढ़, सवाई माधोपुर में रणथंभौर का किला, झालावाड़ में गागरोन का किला, जयपुर एवं उदयपुर में सिटी पैलेस आदि प्रमुख ऐतिहासिक पर्यटन स्थल हैं, ठीक है। और यहाँ कुछ जो भी इतिहास जो है इन जगहों से जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए ये ऐतिहासिक पर्यटन स्थल कहलाते हैं। तो इनको देखने के लिए पर्यटक आते हैं। तो ये देखिए हवा महल, यहाँ पर देखिए सोनारगढ़, जो सूरज की रोशनी यदि इन पर पड़ती है तो बिल्कुल गोल्ड की तरह ये चमकता है, ठीक है। तो इसलिए इसका नाम भी सोनारगढ़ पड़ा। ऐतिहासिक पर्यटन स्थल के बाद देखिए भौगोलिक एवं प्राकृतिक पर्यटन स्थल। प्राकृतिक दृष्टि से राजस्थान में विभिन्न पर्यटन स्थल आकर्षण के केंद्र हैं। उदयपुर में जयसमंद, फतेह सागर, पिछोला, उदय सागर, बहुत सारी ये झीलें हैं कहाँ? उदयपुर में, इसीलिए झीलों की नगरी कहते हैं उदयपुर को।
एवं शिल्पग्राम, सिरोही का प्रसिद्ध पर्वतीय स्थल माउंट आबू और नक्की झील, अजमेर की पुष्कर झील, राजसमंद में स्थित राजसमंद झील, चित्तौड़गढ़ में मैनाल जलप्रपात, जैसलमेर में मनमोहक रेत के टीले या जिनको हम धोरे भी कहते हैं, सवाई माधोपुर का रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, अलवर का सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, भरतपुर का केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी विहार, तो ये प्राकृतिक पर्यटन स्थल में आ जाएँगे। जैसलमेर एवं बाड़मेर में स्थित राष्ट्रीय मरु उद्यान, कोटा में चंबल नदी के किनारे घड़ियाल तथा मगरमच्छों के संरक्षण के लिए चंबल अभ्यारण्य प्रमुख है। तो प्राकृतिक दृष्टि से यदि हम देखें तो आपको बहुत सारे यहाँ पर दिखाई देंगे, कुछ अभ्यारण्य, कुछ उद्यान जो है वो आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा भौगोलिक दृष्टि से बहुत सारी झीलें हो गई, वो आपको यहाँ पर दिखेंगी, जिन्हें देखने के लिए लोग यहाँ पर आते हैं। तो यहाँ पर देखिए केवलादेव घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, तो यहाँ लोग जो है देखने आते हैं पक्षियों को। रणथंभौर अभ्यारण्य में बाघों को देखने के लिए यहाँ आते हैं, जो कि बहुत ज्यादा खतरनाक भी होता है देखना, लेकिन फिर भी लोग जो है देखने जाते हैं। उसके बाद देखिए धार्मिक पर्यटन स्थल। राजस्थान के रीति रिवाजों एवं लोक संस्कृति में धर्म का बहुत महत्व है। यहाँ के तीर्थ स्थल पर्यटन के प्रमुख केंद्र माने जाते हैं। तो तीर्थ स्थल के रूप में यहाँ पर पर्यटक जो हैं आते हैं। और आपने देखा होगा कि अजमेर में जो है पुष्कर में लोग जो है वो बहुत आते हैं धार्मिक तीर्थ स्थल के लिए यहाँ पर। और दूसरा राज्य में ब्रह्मा जी का मंदिर, ये भी पुष्कर में है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो कि अजमेर में है। कपिल सरोवर कोलायत बीकानेर में, रामदेवरा जैसलमेर में, श्रीनाथ जी नाथ द्वारा राजसमंद में, एकलिंग जी उदयपुर में, गोविंद देव जी जयपुर में, करणी माता देशनोक बीकानेर में, श्री महावीर जी सवाई माधोपुर में, त्रिपुरा सुंदरी बांसवाड़ा में आदि ये सभी धार्मिक पर्यटन स्थल है। ठीक है, यहाँ पर लोग जो है पूजा पाठ करने के लिए आते हैं। ऋषभ देव उदयपुर में है, रणकपुर पाली में है। तो यहाँ जैन मंदिर यदि आपको देखने हैं तो यहाँ आप उदयपुर में, पाली में, राजसमंद में देखने के लिए जा सकते हैं। देलवाड़ा सिरोही के जैन मंदिर भी पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। तो हमने देखा ऐतिहासिक दृष्टि से भी, धार्मिक दृष्टि से भी, भौगोलिक प्राकृतिक दृष्टि से भी यहाँ पर्यटक जो हैं आते हैं इन सभी को देखने के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर रामदेव जी मंदिर है, अजमेर दरगाह है, रणकपुर का जैन मंदिर है, ठीक है।
पर्यटन विकास एवं सुविधाएँ। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान में राजस्थान पर्यटन विकास निगम आरटीडीसी इसकी स्थापना की गई, जिसका मुख्यालय जयपुर में है। तो पर्यटक जो हैं वो इतनी संख्या में आते हैं तो पर्यटन को और बढ़ावा दिया जाए, इसके लिए आरटीडीसी की स्थापना की गई और जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? जयपुर में। साथ ही पधारो मारे देश, ये सभी लोगो हैं। राजस्थान पधारिए, रंगीलो राजस्थान, सुरंगा राजस्थान, अतुल्य राजस्थान, जाने क्या दिख जाए आदि नारे जो हैं वो दिए जाते हैं। तो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ये सभी जो लोगो हैं वो दिए गए हैं। पर्यटकों की सुविधा के लिए राजस्थान को अलग-अलग पर्यटन मंडलों में यानी सर्किट में बांटा गया है, जिनमें जयपुर आमेर सर्किट, मरु सर्किट, मेवाड़ सर्किट आदि महत्वपूर्ण है, जहां पर देसी व विदेशी पर्यटक अधिक आते हैं। उसके बाद देखिए और भी ज्यादा पर्यटन विकास के लिए क्या किया गया है। पैलेस ऑन व्हील्स जैसी शाही रेलगाड़ी जो प्रमुख पर्यटन स्थलों की ही सैर करवाती है। सभी तरह की अत्याधुनिक सुविधाओं से संपन्न यह शाही रेलगाड़ी भी देसी विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करती है। तो यहाँ पर देखिए ये क्या है, पैलेस ऑन व्हील्स, ये शाही रेलगाड़ी है। यहाँ केवल जो है पर्यटक जो है वही बैठ सकते हैं ताकि उनको एक स्थल से दूसरे स्थल पर ले जाया जा सके। दिल्ली से शुरू होने वाली यह रेलगाड़ी राजस्थान में जोधपुर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, जयपुर, सवाई माधोपुर, जैसलमेर एवं भरतपुर से होकर आगे मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश में चली जाती है। ठीक है, राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए इसे उद्योग का दर्जा भी दिया गया है। पर्यटन एक सेवा उद्योग है। परिवहन के लिए आरक्षण, गाइड, टैक्सी, प्रमुख पर्यटन स्थलों की जानकारी आदि इंटरनेट पर उपलब्ध है ताकि पर्यटक इन सभी की जानकारी जुटा सकें। क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है, पर्यटकों को भी जो है परेशानी उठानी पड़ती है। यदि उनको एक जो गाइड करने वाला है वही सही नहीं मिला, उसने जो है वो धोखा दे दिया, तो उसे वह उस जगह ले जाने की बजाय जो है वो दूसरी जगह कहीं अन्य जगह ले जाए। ठीक है, और उसके बाद जो विदेशी होता है उसको क्या करते हैं, कई बार लूट भी लिया जाता है। ऐसी समस्याएं जो हैं वह भी पर्यटकों के सामने आ जाती है। तो इसके लिए पर्यटन की जो एक सेवा इंटरनेट पर भी उपलब्ध कराई गई है ताकि पर्यटक सबसे पहले अच्छे तरीके से जो भी इंफॉर्मेशन है उस स्थल के बारे में जुटा सके, उनके बारे में जान सके। प्रमुख दर्शनीय स्थानों को सड़क मार्ग, रेल मार्ग और हवाई मार्गों से जोड़ने का प्रयास किया गया है। राज्य में उपलब्ध परिवहन की सुविधा, लोक कला, लोक नृत्य, लोकगीत, पारंपरिक वेशभूषा आदि ने पर्यटन के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो जो भी दर्शनीय स्थान हैं, देखने लायक जो स्थान हैं, उनको सड़क मार्ग से जोड़ा गया है, रेल मार्ग, हवाई मार्ग से जोड़ा गया है, ताकि आसानी से पर्यटक यहाँ पहुँच सके। पर्यटन के विकास के लिए राज्य में होटल निर्माण व पेइंग गेस्ट योजना भी संचालित है। अब जो दूर दूर से पर्यटक आए हैं तो उनके रहने की व्यवस्था जो है वह भी दायित्व है यहाँ का जो पर्यटन विभाग है उसका, तो उसके लिए वह होटल निर्माण भी कराए गए हैं। पेइंग गेस्ट योजना जो है वह भी संचालित की गई है, जो कि पे करें और यहाँ पर गेस्ट की तरह रहें। प्रमुख महोत्सव, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार द्वारा कई मेलों का आयोजन किया जाता है, जैसे बीकानेर में ऊंट महोत्सव है, जैसलमेर में मरु महोत्सव है, जयपुर में पतंग महोत्सव है और राजसमंद में कुंभलगढ़ महोत्सव है। ठीक है, जोधपुर में मारवाड़ महोत्सव है और उदयपुर में मेवाड़ महोत्सव। तो ये सभी क्या हैं? ये सभी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो है राज्य सरकार द्वारा जो मेलों का आयोजन किया जाता है, तो ये वो महोत्सव है। इस प्रकार के महोत्सवों में हर साल जो है वो हजारों लाखों की संख्या में भी देसी विदेशी पर्यटक यहाँ पर आते हैं। तो मेले हैं, महोत्सव हैं, उनका आयोजन भी किया जाता है ताकि यहाँ की धार्मिक सांस्कृतिक जो कल्चर है वो लोगों को पता लग सके। तो इससे रोजगार और आय दोनों को ही बढ़ावा मिलता है। तो आओ अभ्यास करें, राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थलों के नाम लिखिए। तो हमने अभी पढ़े थे। आपके क्षेत्र में आयोजित होने वाले महोत्सवों की अपने शिक्षक एवं पत्र पत्रिकाओं की सहायता से जानकारी एकत्रित कीजिए। तो ये छोटी क्लास है, एट्थ क्लास, तो जो टीचर है वह बच्चों को कहेगी। तो चलिए चैप्टर पूरा होता है। तो महत्वपूर्ण शब्दावली जो है वो हम पढ़ते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग, इसका अर्थ है केंद्र सरकार के अधीन महत्वपूर्ण सड़कें। राज्यीय राजमार्ग जो है वह राज्य सरकार के अधीन महत्वपूर्ण सड़कें। तो राष्ट्रीय राजमार्ग जो कि केंद्र सरकार के अधीन है और राज्यीय राजमार्ग जो कि राज्य सरकार के अधीन है। नेक्स्ट देखिए मेट्रो रेल, महानगरों में स्थानीय परिवहन के लिए उपयोगी रेल। जो महानगर, महानगर कौन से हैं? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। ठीक है, तो वहां महानगरों में स्थानीय परिवहन के लिए उपयोगी रेल मेट्रो रेल। अभयारण्य, वन्य जीवों का उन्मुक्त आवास क्षेत्र।
तो चलिए अब अभ्यास प्रश्न करेंगे, जिससे कि पता चल जाएगा कि हमें कितना चीजें समझ में आई। राजस्थान में मेट्रो रेल का विकास किस जिले में किया गया? अजमेर, जयपुर, जैसलमेर या कोटा में? तो फटाफट से आंसर जो है वो आप देने की कोशिश करें। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा कि जयपुर में सबसे पहले 2015 में मेट्रो रेल का विकास किया गया था। नेक्स्ट देखिए, जयसमंद झील में कौन से जिले में स्थित है? जयसमंद झील कौन से जिले में स्थित है? उदयपुर में, चित्तौड़गढ़ में, जालोर में या बाड़मेर में? तो यहाँ पर उदयपुर सही आंसर होगा। चलिए अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न देखिए, राजस्थान में प्रथम रेल कब और कहाँ चली? तो आपने पढ़ा था राजस्थान में पहली रेल जो है वो बांदीकुई से लेकर और यूपी के आगरा फोर्ट तक चली थी 1874 में, ठीक है। वहीं पर भारत की यदि बात करें तो अठारह सौ तिरपन में चली थी मुंबई से थाने। सांगानेर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस जिले में स्थित है? तो जयपुर जिले में स्थित है। उसके बाद देखिए, और ये इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे व्यस्ततम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? तो वो यही है जयपुर का सांगानेर। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, राजस्थान में प्रमुख भौगोलिक एवं प्राकृतिक पर्यटन स्थल कौन-कौन से हैं? तो हमने देखा था टाइगर जो है उसका चित्र बना हुआ था, और दूसरी जगह हमने जो केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य ये हमने देखा था। तो ये प्राकृतिक पर्यटन स्थल हैं। और इसके अलावा अजमेर की पुष्कर झील हो गई, राजसमंद की राजसमंद झील हो गई, ठीक है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान हो गया और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। और, और हमने पढ़ा था चंबल नदी के किनारे जो घड़ियाल हैं, मगरमच्छ, उनको संरक्षण देने के लिए जो चंबल अभ्यारण्य बनाया गया, ये सभी क्या हैं? भौगोलिक और प्राकृतिक पर्यटन स्थल हैं। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में सड़क परिवहन पर टिप्पणी लिखिए। तो सड़क परिवहन जो हमने देखा था, तो सड़क परिवहन के बारे में हमने पढ़ा था कि सबसे ज्यादा विकास राजस्थान में सड़क परिवहन का ही हुआ है, रेल परिवहन और वायु परिवहन की बजाय, ठीक है। और ग्रामीण क्षेत्रों में सड़क परिवहन जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक वही साधन रहता है, वहीं से जो है शहरों की तरफ आया जा सकता है, ठीक है। और सड़कों के लिए किया भी गया है, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए यह भी किया गया है कि सड़कों को, ग्रामीण क्षेत्र की सड़कों को शहरों से जोड़ने का प्रयास किया गया है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क निर्माण योजना के तहत। तो ये कुछ चीजें थी जो कि हमने इस चैप्टर में पढ़ी थी। बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है आप लोगों के लिए, बड़ी क्लासेस में भी आएगा ये चैप्टर। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.